Hello friends, welcome to my channel. आज मैंने mirchikepakode बनाए हैं। सर्दियों का मौसम चल रहा है और सर्दियों के मौसम में mirchikepakode बहुत ही टेस्टी लगते हैं। पकोड़े तो किसी भी चीज़ के बनाओ, पकोड़े हमेशा ही टेस्टी लगते हैं। और सर्दियों का मौसम हो, बारिश का मौसम हो, तो ऐसे मौसम में तो इन्हें खाने का मज़ा ही दोगुना हो जाता है। तो आज मैंने सोचा कि क्यों ना mirchikepakode बनाए जाएं। तो मैंने ये mirchikepakode बनाए हैं। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर कर लें, जिससे मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, ये मेरा इंस्टाग्राम की आईडी है। तो चलिए mirchikepakode बनाना शुरू करते हैं। तो mirchikepakode बनाने के लिए मैंने ये 250 ग्राम हरी मिर्ची ली है और इन्हें हम बीच से चीरा लगा देंगे। तो मिर्ची के बीच से ये चाकू से चीरा लगाएंगे, जैसे मैं लगा रही हूँ आप इसी तरीके से चीरा लगाएं। हमने सभी मिर्चियों को चीरा लगा के तैयार कर लिया है। तो अब मैंने ये 1 कप बेसन लिया है, इसमें आधा चम्मच मिर्ची पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, 1 चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। 1 चम्मच chat masala डालेंगे और थोड़ा सा ajwain डालेंगे। अब हम इन्हें मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे मिक्स करेंगे और इसका एक थिक सा हम पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें ये पतला नहीं करना है, हमें ये इतना गाढ़ा रखना है कि मिर्ची के ऊपर ये अच्छे से लिपट जाए। देखिए हमारा ये पेस्ट बनकर तैयार है। हमें इसी तरह का पेस्ट चाहिए, आपको इसी तरह का पेस्ट बना लेना है। तो अब हम इसमें मिर्ची डालेंगे और इसे अच्छे से कोट करेंगे। बेसन इस पर अच्छे से लिपट जाएगा तो हमारे mirchikepakode बहुत बढ़िया बनेंगे। तो चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं। तो मेरा ऑयल गर्म हो गया है। अब हम इसमें मिर्ची डालेंगे। तो एक एक करके हम इसमें मिर्ची डालेंगे। बेसन में हम मिर्ची को अच्छे से कोट करेंगे और इसे ऑयल में डालेंगे। नीचे से जब ये फ्राई हो जाएंगे तो इन्हें पलट लेंगे और इन्हें उलट पलट कर हम अच्छे से क्रिस्पी फ्राई करेंगे।
mirchi ke pakode बहुत ही बढ़िया बनेंगे। अगर आप कम तीखा खाते हैं तो हरी मिर्च के अंदर से इसके बीज निकाल दें और जो बेसन में हमने लाल मिर्ची का पाउडर मिलाया है, उसे भी आप ना डालें। तो देखिए हमारे mirchi ke pakode fry हो गए हैं। इसी तरह से हम बाकी पकोड़े भी डालेंगे। एक एक करके हम मिर्ची का पकौड़ा डालेंगे, जिससे ये आपस में चिपकेंगे नहीं। और इन्हें हम उलट पलट के अच्छे से क्रिस्पी फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इसके अंदर आलू के मसाले की स्टफिंग कर सकते हैं। मिर्ची के अंदर आलू का मसाला भर के बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी पकौड़े बनेंगे। ये भी पकौड़े फ्राई हो चुके हैं। मेरे बेसन का घोल बच गया था तो मैंने उसमें एक आलू और एक प्याज काट कर उसके आलू और प्याज के पकौड़े बना लिए हैं। तो बेसन भी हमारा वेस्ट नहीं जाएगा। तो इस तरह से आप भी बना सकते हैं, अगर आपका बेसन थोड़ा बच जाता है तो। तो देखिए मेरे ये आलू प्याज के पकोड़े भी साथ में बन गए हैं। तो देखिए हमारे दो तरह के पकोड़े बनकर तैयार हैं और इन्हें बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। बहुत जल्दी ये पकोड़े बन जाते हैं। तो आप भी ये mirchi ke pakode try ज़रूर करें और इसी से जो बेसन बच जाएगा उससे आप आलू और प्याज के पकोड़े भी बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर कर लें, जिससे मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।